जीनी महिला को हुई अज्जीब बिमारी नियंत्रित तरीके से बढ़ रहा पेट अकेले पेट का वर्जन हुआ 19 गिलो डॉक्टर्स के लिए पहली बनी बिमारी वैसे तो दुनिया में अंगिनत बिमारीय हैं कईयों का इलास डॉक्टर्स को मिल गया और कई बिमारीयों का इलास भी खोजपाना डॉक्टर्स और वेक्यानिकों के लिए आज तक चुनौती बना हुआ है उनके इलाज के बारे में आज भी डॉक्टर्स सोच रहे हैं और वो बिमारीया पहली बनी हुई है ऐसे में एक और विमारी सामने आई है चीन से जहाँ एक महिला का पेट अन्य अंत्रित तरीके से बढ़ रहा है और डॉक्टर्स को इस विमारी का पता ही नहीं चल पा रहा दवाओं का नहीं होता असर चीनी महिला हुआंग गोशियान पेट की अजीबों गरीब बिमारी से जूज रही है पिछले दो साल से पेट इतना बढ़ गया है कि अकेले पेट का वर्जन 19 किलो हो गया है जो शरीर का 36 वीसदी है रिपोर्ट के मताबिक पेट इतना जादा भारी वहसूस होता है कि सोना और चलना फिरना मुश्किल हो गया आप बच्चों की देख भाल भी नहीं कर पा रही पेट का अकार लगातार बढ़ता जा रहा है माहिला के मताबिक पिछले दो साल से वो इस बिमारी से जूज रही है दो साल पहले पेट दर्थ की शिकायतों ने पर डॉक्टिरी सला ली थी डॉक्टर ने दवाई भी दी थी लेकिन दवाओं से पेट का दर्थ तो कम हो गया लेकिन इसका बढ़ना खतम नहीं हुआ महिला की बिमारी इतनी जाद बढ़ गई कि उसे आर्थिक तंगी के कारण सोशल मीडिया के जर्ये लोगों से आर्थिक मदद मांगनी पड़ी इसके लिए उन्होंने सोशल मीडिया पर अपनी एक पोस्ट आली पोस्ट के कारण मदद के लिए हाथ बढ़े और करीब सबातीन लाख रुपे जुटाए गए हुआंक को मीध है कि इतने रुबए से उसका इलाज समभव हो पाएगा हुआंक कई डाक्टर से इलाज करा चुकी है जिसकी वज़े से उनकी आतिक स्थिती भी कमजोर हो गई है अब वेदेश के बड़े डाक्टर से इलाज करवाना चाहती है पहले भी हो चुकी कई बिमारिया ऐसा नहीं कि महिला को ये पहली बिमारी हो इससे पहले भी ये महिला कई बिमारियों से जूच चुकी है वांगी से पहले लिवर सिरोसिस ओवेडियन कैंसर बिना इने ट्यूमर से भी जूच चुकी है उनके सीनिय और पेट में पानी जमा होने की बाद भी सामने आ चुकी है लेकिन पेट का कार इस तरह बढ़ने की बज़ए नहीं पता चल पा रही महिला का ये भी कहना है कि दो साल पहले तक उसका पेट बिलकुल फ्लैट था लेकिन एक तिन अचानक उसको पीरेट्स हुए और उसके पेट फूलने का सलसला शुरू हो गया हालक कि उसने ये भी बताया कि शुरुआत में उसे काफी दर्द भी होता था लोग समझते थे प्रेगनेंट महिला का कहना है कि उसे इस बिमारी के कारण काफी परिशानियों का सामना भी करना पड़ा वो हर रोज शारीरिक और मांसिक तनाव से गुसरती थी जब वो घर से बाहर निकलती थी तब लोग उसे प्रेगनेंट समझते थे नीन पूरी ना होने से स्वभाव भी चिटचड़ा होने लगा था बात बात पे गुस्सा आता था घर में कामों में दादा दादी हाथ बटाते थे उम्मीद है जल्द वो पहले की तरह ठीक हो जाएगी महिला की इस बिमारी ने सब को सोच में डाल दिया है डॉक्टर्स पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर ये बिमारी है क्या और ये किस कारण हुई है इसका इलाज क्या है मगर अभी तक डॉक्टर्स को समझ नहीं आ रहा कि ये क्या है क्योंकि इस तरह की कोई बिमारी अभी तक पहले कभी भी देखने को नहीं मिली जिसमें सिर्फ पेट का कार ही बढ़ रहा हूँ फिलहाल डॉक्टर्स जांच में लगे हुए हैं और पता लगा रहे हैं कि इसका हल कैसे और क्या निकलेगा प्योर रिपोर्ट पंचाब के स्रीक्रूप